वेलकम टू यॉल एट माई यूट्यूब चैनल स्टडी टाइम वित असके हेलो दिस इस सुनाली कुमारी और इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं पिस्टीवन के MCQ कोशन फ्रॉम कोशन नुमर 381 तो कोशन नुमर 400 और ये वीडियो है Space Special Part 4 और आपको पता है कि हमने पिछले तीन वीडियो से Space Special पे कवर किया है Space Special पे Part 1, Part 2 and Part 3 और ये आज है आपके सामने Part 4 चलिए स्टार्ट करते हैं कोशन नुमर 381 से हैली कॉमेट वोज लास्ट सीन इन हैली कॉमेट आखरी बार कभ देखा गया था ये आपको बताना है और पिछली वीडियो जब हम कवर कर रहे थे पिछला वाले वीडियो तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था चलिए इसका आंसर आप गैस कीजिए इस कोशन के लिए जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन भी हो जाएगा 1986 में हैली कॉमेट आखरी बार देखा गया था और ऐसा अनुमाल लगाया जा रहा है कि साल 2061 में दुबारा से हैली कॉमेट देखने को मिलेगा आगे बढ़ते हैं कोशन नुमर 382 की तरफ लिस्ट ओ से आउटर की तरफ कौन सा लेयर है कौन सा ऑप्शन इसके लिए करेक्ट होगा आपके पास हैं पर आप्शन है और जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा कोर मेंटल क्रस्ट किस तरीके से एक बार देख लो यह देखिए अर्थ कि यह तीन लेयर से यह ले क्रस्ट मेंटल कोर ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ नमर 383 क्रस्ट ऑफ अर्थ यूनिफॉर्म क्या अर्थ का क्रस्ट जो है वो यूनिफॉर्म है आपके पास यहाँ पर आप्शन्स हैं ए येस बी नो सी कांट से और डी है नॉन और इसके लिए जो करेक्ट आंसर हो वो हो जाएगा ऑप्शन बी नहीं अर्थ का जो क्रस्ट है वो यूनिफॉर्म नहीं है ऐसा क्यों है मैं आपको बता देती हूं देखिए कहीं तो ओशियन है इतना गहरा कहीं माउंटेन है इतना उंचा ठीक है फिर छोटी-छोटे हिल्स हैं फिर कोई नदी है तो क्या नहीं है इसलिए इसका जो आंसर है वो नो हो जाएगा ऑप्शन भी करेक्ट आगे बढ़ते हैं कोश्ट नमर थ्री हांड़ेड़नेटी-नाइन की तरफ 84 की तरफ यह है ओन विच लेयर ऑफ अर्थ विलिव हम अर्थ के किस लेयर पे रहते हैं यह आपको बताना है आप सभ आपके पास प्रोप्शन उप्सफ़ेड़नेट उन्हमीट करते हूँ आपको वीडियो अच्छा लग रहा होगा वीडियो को लाइक कर दीगे और अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, साथ ही साथ हिट कीजे बेल का इकन, ताकि आपको हमारे वीडियो के रिगार्डिंग सारे नोटिफिकेशन आन टाइम मिलते रहें, कोशन नमर 386, Average Temperature of Earth, अर्थ का Average Temperature क्या है, आपके पास यहाँ पर Options है, A, 17 डिगरी सेल्सियस, B, 16 डिगरी सेल्सियस, Option C है, 16 डिगरी सेल्सियस, and Option D is, 4 डिगरी सेल्सियस, और Correct Answer होगा, Option C, 16 डिगरी सेल्सियस, आगे बढ़ेंगे, कोशन नमर 387 है, Dash Layer Absorbs Harmful UV Radiation from the Sun, आपको बताना है कि वो कौन सी लेयर है, जो सन से आने वाली बहुत ही हानी का रख, UV rays को रोपती है, उसे absorb कर लेती है, आपके पास यहाँ पर Options है, A, Ozone, B, Blanket, C, Atmosphere, and D, is all of these, और Correct Answer होगा, Option A, Ozone Layer जो है, वो absorb कर लेती है, harmful UV rays को, आगे बढ़ेंगे, Next Question आपकी स्क्रीन पर, Ozone Layer is in which layer of atmosphere, Ozone Layer हमारे atmosphere के किस layer में है, आपके पास यहाँ पर Options है, A, Troposphere, B, Stratosphere, C, Exosphere, and D is Mesosphere, और इसके लिए जो Correct Answer होगा, वो हो जाएगा, Option B, Stratosphere में Ozone Layer है, इसी लिए Stratosphere को Ozoneosphere भी कहा जाता है, तो कहीं पर अगर Stratosphere की जगे पर Ozoneosphere हो, तो भी आप वही समझेगा, कि यह हाँ पर बात Stratosphere की ही हो रही है, Question No.389, Dash Traps Heat in Earth's Atmosphere, इसमें से वो क्या है, जो Heat को Absorb कर लेता है, अर्थ के Atmosphere में, उसको Trap कर लेता है, रोक लेता है, आपके पास यहाँ पर विकल्प हैं, A, CO2, B, O3, C, Option है, H2O, and D, Option है, O2, और इसके लिए जो Correct answer होगा, वो हो जाएगा Option A, CO2, Carbon Dioxide जो है, वो Trap कर लेता है, अर्थ में, Atmosphere को, और इस Effect को हम Greenhouse Effect भी कहते हैं, अगर ऐसा नहीं होता, अगर CO2 हमारे Atmosphere में नहीं होता, तो अर्थ का जो Temperature है, इस वक्त, वो काफ भी Low हो जाता है, और इतना Low हो जाता है, कि इसके चारों तरफ सिर्फ बर्फ ही जमा रहता, Q390, Earth Crust is Thick Under Ocean, Ocean के अंदर Earth Crust कितना थिक होता है, यह आपको बताना है, आपके पास यहाँ पर Options है, A, 10 Kilometer, B, 65 Kilometer, C, 25 Kilometer, and D is 30 Kilometer, Correct answer होगा, Option A, 10 Kilometer, Oceans में जो Earth Crust की Thickness है, वो 10 Kilometer है, वहीं पर अगर आप Continents की बात कर लें, तो Continents में जो Earth की Thickness है, Earth Crust की, वो हो जाती है, 65 Kilometer, Question No. 391, Earth Rotation on its Axes, Once in Every, Earth अपने Axes पर Rotate करता है, एक बात, कितने घंटों में आपको बताना है, आपके पास यहाँ पर विकल्प हैं, और इसके लिए जो सही अंसर होगा, वो Option D हो जाएगा, 25 आर्स, और 25 आर्स में दिन और रात दोनों होती है, Question No. 392, Phenomena like Tides in Ocean and Sea, Solar and Lunar Eclipse are caused by, यह कुछ Phenomena है, समुंद्रों में Tides का आना, या महासागरों में Tides का आना, फिर Solar यानि शूरे और Lunar यानि की Moon, तो सूरे और चंदर के ग्रहन लगना, यह सभी Phenomena किस कारण से होती है, किस की मौजूदगी के कारण होती है, आपके पास व A, Moon, B, Revolution of Earth, C, Sun, and D is None, और इसके लिए जो correct answer होगा, वो हो जाएगा, option A, Moon, मौन के कारण, Ocean और Sea में Tide आता है, और Solar और Lunar Eclipse लगता है, आपके पास यहाँ पर next question है, question No. 393 आपके screen पर, और यह है, the regular seasons on the Earth, Earth पे, आपको सब की को पता है, कि 6 रीतुए आती हैं हमारे भारत में, तो seasons change होता रहता है, तो आपको पताना है कि season क्यों change होता है, और regular basis पे होता है, आपके पास यहाँ पर अब options है, tilted axis of rotation of Earth, option B है, Sun rotation, option C है, normal axis of rotation of Earth, and option D is None, और इसके लिए जो correct answer होगा, वो हो जाएगा, option A, जो हमारा Earth है, वो अपने axis पे tilt है, हलका सा जुका हुआ है, और इसी कारण से हमारे धर्ती पर seasons regularly change होते हैं, इसी इसको आप याद रखेगा कि tilted axis of rotation of Earth is the reason, that's why regular seasons occur on our Earth, आगे बात करें, question number 394 की, inclination of the axis of rotation of Earth, अभी हम बात करें थे कि कितना tilted है, थोड़ा सा जुका हुआ है, अब यहाँ पर यही बात हो रही है कि कितना जुका हुआ है, आपके पास यहाँ पर options दिया हुआ है, 3 degree, option B है, 98 degree, C है 23 degree, and D है non, और इसके लिए जो correct answer होगा, आपकी book के according, वो 23 degree होगा, लेकिन असल में अगर हम real बात करें, तो जो inclination है, वो यह है, 23 and half degree angle से, जो हमारा अर्थ है, वो inclined है अपने axis पर, अच्छा 3 degree फिर किसका है, 3 degree की बात करें, तो 3 degree inclination है Jupiter का, और वही पर 98 degree inclination है Uranus का, तो यह तीनों ही बहुत ही important है, आपको पता होना चाहिए कि अर्थ का inclination क्या है, Jupiter का क्या है, और Uranus का क्या है, तीनों चीज 395 की ओर, यह question है, moon faces occur due to its, moon की faces क्यों occur होती है, यह आपको बताना है, यहाँ पर, इस question में कहा गया है कि, जो moon के faces हैं, वो किस कारण से होते हैं, यह आपको बताना है, आपके पैस हैं, आपके पर options है, A revolution around earth, B orbit, C satellite, and D is gravity, और इसके लिए जो correct answer होगा, वो हो जाएगा, option है, revolution around earth, जो moon है, वो earth के around around revolve करता है, जिसके कारण हमें उसकी faces दिखाई देती है, एक और चीज की, जो हम human beings हैं, वो maximum 13 days तक अभी तक में, moon पर रह करके आया है, एक वेक्ति, जो 13 दिनों तक, moon पर रह करके आया है, यह maximum time है, जो moon पर किसी human being ने बिताया है, आगे बात करें, अगर moon के rotation की, उसके revolution की, तो 27.33 days में, moon अपने orbit पर एक revolution लगाता है, हमारे earth के, ठीक है, एक बार चक्कर लगा लेता है, हमारे earth के, वो time कितना लगता है उसे, 27.33 days, ठीक है, चलिए, question number 396, moon revolves in dash orbit, moon किस तरीके के orbit पर revolve करता है, यहाँ पर आपके पास options है, और इसके लिए जो correct answer होगा, वो हो जाएगा option D, elliptical, moon भी elliptical orbit पे ही revolve करता है, एक और चीज़ के हमारे channel के community section में, आज कल हम poll कराते हैं, आपको कुछ questions देते हैं, जिसका आपको answer देना होता है, poll के थूँ, आप भी उसमें participate कीजे, ताकि आपको, जो आपके पीछे हमने questions पढ़ा हैं, उसका आपका एक बार revision होता रहे, question number 397 है, यहापर, the moon surface has flat dark expenses called, moon की surface पे flat dark expenses हैं, उन्हें क्या कहा जाता है, आपके पास यहाँ पर options हैं, a. mountain, b. valley, c. maria, and d. is crates, और इसके लिए जो correct answer होगा, वो option C हो जाएगा, maria, आगे बढ़ेंगे, question number 398 की तरब, यह है, it has dash distributed crates, moon पे जो crates हैं, वो किस तरीके से distributed हैं, यह आपको बताना है, आपके पास options हैं, यहाँ पर, a. uniform, b. non uniformly, c. linearly, and d. is nonlinear, और इसके लिए जो correct answer होगा, वो हो जाएगा, option a. uniformly, जो earth के, moon पे जो crates हैं, वो uniformly distributed है, question number 399, the temperature of moon towards sun, sun की तरब, जो moon है, जो moon का face है, उसका temperature कितना है, यह आपको बताना है, आपके पास, यहाँ पर options है, और correct option हो जाएगा, option a, 130 degree Celsius, moon का temperature है, जब उसका face sun की तरब होता है, आपको पता है, कि यह moon है, समझ लीजे, और यह है, आपका sun, ठीक है, मैं सिर्फ समझा रही हूँ, थोड़ा सा, यह size के बारे में मत सोचेगा, बस आप समझ लीजे, तो यह side जो है, यह वाली side, यह sun के तरफ face करके है, तो इस वाले side की जो temperature होगी, वो 130 degree Celsius होगी, ठीक है, अब इस side को हम कहते है, night side, क्योंकि यह वाली side, day side हो गई, और यह वाली side हो गई, night side, अब यहाँ पर वो light नहीं है, जो sun की light आ रही थी, वो light नहीं है, तो अब इस side का जो temperature होगा, night side का जो temperature होगा, वो होगा, माइनस 170 degree Celsius, ठीक है, तो जो moon में day side का temperature है, वो होता है, 130 degree Celsius, वहीं पर night side का जो temperature है, वो माइनस 170 degree Celsius है, आगे बढ़ेंगे, आज के वीडियो का last question है, question number 400, इसके बाद भी और भी वीडियो अभी आने वाले हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं, यह question है, crust is the topmost part of a layer called, crust की जो topmost part है, crust layer की, उसे हम क्या कहते हैं, आपके पास यहाँ पर options है, A, troposphere, B, stratosphere, C, lithosphere, and D is none, और इस question के लिए जो सही answer होगा, वो हो जाएगा, option C, lithosphere, तो यह तो था, आज का वीडियो जहां पर आपने question number 381 to question number 400 कवर किया, मिलेंगे next वीडियो में, तब तक लिए stay tuned, जै हिंद, जै भारत,